एमदबाद में रोड शोगिवाद पंचाय समेलर्ण में प्रधान मंत्री मोदी नी गांधी के सपनों की दिलाई याद का हमें पूरे करने हैं। ब्राम विकास का मिशन दाओं में एकता की शक्ती ज्यादा है। शबत ग्रहन से पहले एक्शन में सीएम योगी आदित्यनाथ लगनों में कैबिनेट की बैटा की बाद राजयपाल अनंदी बेन पटेल को सोफा इस सीफा राजयपाल ने जीत के लिए योगी को बधाई दी 14 या 15 मार्च को हो सकता है शबत ग्रहन समहर। सूला मार्च को बंजाब के मुखे मंतरी शपत लेंगे। कर निकम का 13 करोड का फट। उसके खिलाव बाइडेन का बड़ा फैसला घश्या से छीन सकता है मोस्ट फेवरेड नीशन का दर्जा। उधर पुतिन ने यूकरेन के साथ बातचीत को बताया सकारात्माग। बजट गोशनाओं के लिए सरकार का अभार सीमार पहुंची बड़ी संख्या में लोगों ने। मुख्यमंत्री से मिलकर जताया भार सेलफी का भी दिखा क्रेस गैलोत बोले हम राजिस्सान का करेंगी चहुं मुख्य विकास। यूपी में प्रचन जीत के बाद राजिस्सान में बुल्डोजर पर घमासान सतीश पुनिया की बयान पर बोली खाचुरिय अबास। पुनिया ने आज तक कितने लोगों पर चलाया बुल्डोजर रामलाल शर्मा बोले दोजार तेईस में प्रचन बहुमस से बनेगी सरकार। राजिस्सान को तमागों मुक्त बनाने की कवायद निरोगी राजिसान अवियान के तहट बनाया एक्शन प्लान सर्वजनिक सानुपर कोटपा अधिनियम की अवेलना पर होगा एक्शन। दोलपूर जिला अधालक का बड़ा फैसला सास साल पुराने हत्या के मामले में आरोपी को सुनाई उम्रकैद की ससा प्रिमीका को साक्षों के अभाव में बरी किया। और लगातार पांचवे साल भी फिसड़ी जैपूर एरपोर्ट एरपोर्ट कॉंसिल इंटरनेशनल के सर्वे में कोचीन पहले और अमदबाद दूसरे नंबर पर रहा। 2015 और 16 में जैपूर एरपोर्ट था नंबर बाद।